अशार मास की आम वर्स्या तीथी 21 जून को कंकणा करीती सूर्य ग्रहन सुबा 9 बजकर 15 मिनिट से शुरू होगा और शाम 3 बजकर 4 मिनिट तक चलेगा यहां सूर्य ग्रहन सुबा से दोपहर तक पूरे हिमाचल समेथ पूरे भारत में खड़ ग्रास रूप में दिखाई देगा चमबा के परसित जूशी आजी पंडित ने बताया कि यहां सूर्य ग्रहन चमबा में सुबा 10 बजकर 24 मिनिट से शुरू होगा और दोपहर 1 बजकर 49 तक रहेगा उन्होंने इस दोरान सभी राशियों पर इस ग्रहन के कारण पढ़ने वाले फल बारे भी जानकारी दी उन्होंने बताया कि ग्रहन में सूतक होता है और इसलिए ग्रहन लगने से पहले खाना खा लेना चाहिए और ग्रहन के समय भगवान के नाम का जाब करें 21 जून 2020 रविवार आठासाद 2017 तो कंकन सूरी ग्रहन लगेगा यह सारे देशवा प्रदेश में होगा और चम्बा में सुबा दस चोब्बी से ले करके एक नुम जादा करेगा या अग्रहन मरिक सिरा और आद्रान चत्तर मितन रासी वालों को विसेश अरिस्ट दाइक है बाकी रासी वाले के लिए सामानने पल दाइक है मेश रासी वालों को सुब भैं और ब्रिक रासी वालों को हानी दाई मितन रासी को भैरेगा और करकर रासी वालों के लिए भी असुब भैं सिंग रासी वालों के लिए लाहब और कन्या रासी वालों के लिए कस्ट तुला रासी के वालों को चिंता रहेगी और ब्रिस्चक रासी वालों को भे, धन रासी वालों को कस्ट, मकर रासी वालों को चिंता, कुम रासी वालों को बैयाद। करेगा तथामीन रासी वालों के लिए सूप फल दाइक है गरहन में सूत कोता है और इसलिए गरहन लगने से पहले खाना वगरा खा लेना चाहिए और गरहन काल में भगवान का नाम ले करके जाब तानादी करना है जिससे कष्ट जो है वानिवार होता है गर्वावस्ता इस्त्री को इस समय गरहन के समय में अपने कमरे के अंदर ही रहना चाहिए और जाला खारिस बगएरा या कोई ऐसे कारी नहीं करना चाहिए